चुपके से जेठ कमरे में घुस आया, मुंह खोली तो हो गई बेघर। एक रोज वह घर पर अकेली थी, तभी उसका जेठ उसके कमरे में चुपके से घुस आया। जेठ की हरकत और करतूत से वह शर्मसार हो गई। जेठ ने उसे कहीं का नहीं छोड़ा और उसकी आबरू लूट ली। लज्जा भंग होने के बाद विवाहिता ने इस बारे में अपनी सास और ससुर से कंप्लेन की तो वह दंग रह गई। उसे किसी को कुछ भी बताने से मना किया गया। वहीं मुंह खोलने पर जान से मार देने की धमकी दी गई। प्रतिरोध करने पर जुल्म की इंतहा हो गई। विवाहिता को मारपीट कर घर से निकाल दिया गया। विवाहिता का ये भी इल्जाम है कि मन की मुराद पूरी नहीं होने पर पति उसके साथ अप्राकृतिक यौनाचार करते रहता था। घर से निकाली जाने के बाद विवाहिता ने महिला थाना में केस दर्ज कराया है। दर्ज फर्म में पति, जेठ, सास और ससुर को नामजद अभियुक्त ठहराया गया है। फिलहाल किसी की गिरफ्तारी की खबर नहीं है। पीड़िता ने पुलिस को दिए अपने बयान में बताया है कि करीब ढाई साल पहले उसकी शादी हुई थी। उसकी शादी यूपी के अलीगढ़ में एक गांव में हुई थी। शादी के समय दहेज संबंधी सारे रस्में की अदायगी की गई थी, लेकिन उसके ससुराल के लोग मिले दहेज से नाखुश थे। शादी के बाद उसे मायके से और दहेज मांगकर लाने को कहा गया। जब उनकी मन की मुराद पूरी नहीं हुई तो उसे टॉर्चर किए जाने का दौर शुरू हो गया। पति उसके साथ अप्राकृतिक यौन संबंध बनाता था और प्रतिरोध करने पर मारा पीटा करता था। वह ढाई साल तक जुल्म सितम सहती रही। एक रोज जब वह घर पर अकेली थी तब उसके जेठ ने उसके साथ दुष्कर्म किया। ऐतराज जताने पर उसे मारपीट कर घर से निकाल दिया गया।
और भी ऐसी तरह तरह की न्यूज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें, इससे हमारे आने वाली न्यूज़ की नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले।